बात महिलाओं की है और दिल्ली जैसी जगह की है। दिल्ली देश की राजधानी, ऐसा कहा जाता है कि भारत का दिल दिल्ली है और दिल्ली के अंदर जब इतनी बड़ी घटना होती है और देखिए दस साल लग गए और आज भी कहाँ खड़े हैं, जहाँ से शुरुआत हुई थी लगभग उसी जगह दोबारा खड़े हो गए। तो आपको क्या लगता है कि आखिर कमी कहाँ रही कि एक बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए लोगों को सड़कों पर उतरना पड़ा? रेखा जी।
जी। अ, नमस्कार सभी को। देखिए, सबसे पहले ये केस उस समय का है जब हमारे सामने दामिनी केस सामने आया था। उस समय फास्ट ट्रैक से ही उसका मेरे ख्याल से सॉल्यूशन हो चुका था।
हम्म।
तो कहीं अ, 2012 से लेकर अब तक मतलब 2022 लगभग 10 साल हो चुके हैं।
जी।
तो कहीं न कहीं कमी जो है हमारे या तो पुलिस प्रशासन की रही है। अब जबकि हम जहाँ तक मेरे सुनने में आया है, निचली अदालतों ने ये कहा है कि हमने दबाव में आकर उस समय फैसला दिया लिया था। तो मैं ये पूछना चाहती हूँ निचली अदालतों से कि वो ऐसा कौन किसने उनके ऊपर दबाव बनाया था और उनको किसका भय? यदि प्रशासन को ही अ, लोगों का भय होने लग गया तो हटा दीजिए प्रशासन। तो ये अब कहा जा रहा है कि अ, डीएनए का जो है रिपोर्ट वो अभी मैच नहीं हुआ या जो भी उन्होंने दलीलें पेश करी हैं। तो मैं ये एक मैं क्वेश्चन ये भी करना चाहती हूँ कि यदि सुप्रीम कोर्ट ये मैं माननीय सुप्रीम कोर्ट के किसी भी जो इन्होंने अप, अपना न्याय दिया है, जो भी उन्होंने फैसला सुनाया है, मैं उसका सम्मान करती हूँ। पर मैं ये पूछना चाहती हूँ तो जो निचली अदालतों अदालतों ने जो फैसला लिया था, वो गलत कहाँ पे हुआ? तो कमी कहीं न कहीं पुस पुलिस प्रशासन की रही जिन्होंने सबूत पेश या तो सबूत सही से पेश नहीं हुए हैं।
जी नहीं, कुछ ना कुछ तो कमियां हैं। अगर इतनी जी बिल्कुल है, अगर इतना बड़ा कांड हुआ और उसके बाद भी ये देखा जा रहा हो कि दस साल बाद अब ये पूछे कि अब गुनाहगार कौन, तो फिर हत्या किसने की भाई, फिर ये सब किसने किया, ये सवाल तो उठते हैं।
कमी है, बिल्कुल। मैं इस हाँ, और हाँ। जी अ, इतना जघन्य अपराध हुआ है, कोई ना कोई तो अपराधी है।
जी।
यदि वो कहते हैं कि पुलिस प्रशासन ने उस समय जो है गलत रिपोर्ट पेश करी है, तो अभी तक हम मैं ये पूछना चाहती हूँ कितने ब इन्होंने बर्खास्त कर दिए? जिन्हों जो जिन्होंने गलत रिपोर्ट पेश की है, तो उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की गई है?
हम्म नहीं बिल्कुल सवाल ही सवाल है, बहुत सारे सवाल हैं रेखा जी।
जी, जी।
और यही एक बड़ी बात है कि इसीलिए एक आज हर आदमी ये सोच रहा है कि जब इतना बड़ा कांड हुआ, इतनी बड़ी हत्या हुई, एक बेटी की हत्या हो जाती है और उसके बाद भी आप दस साल बाद अब ये पूछते हैं कि ये तो सब गलत था, तो फिर असली क्या है?
हुँ। हुँ। तो जी। ये पूछ ब असली क्या है?
ये यही सवाल है और इसी पर सभी लोग हैं हमारे साथ।
लियाई अ।